तो आज की इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हमारे 22-23 जो 2023 में जो बंचे मैट्स का पेपर देंगे क्लास 10 के लिए उसका सेलिबस अम यहां पर डिसकस कर रहे हैं तो यह यूनिट वाइस आपको यहां स्कोर दिया हुआ है हमेशा यूनिट वाइस ही स्कोर होता है ज topic मिला करे मैं आपके यहां पर आरहा हैं तो उन थीन उत चैप्टर का स्कोर मिला करके आपका 20 मिल जाएगे अ इसा नहीं становится तो यह लंबा चोड़ा syllabus हमें CBAC की तरफ से दिया गया था, तो यह only CBAC board का ही syllabus है, तो इस बार हमारे बहुत कम topic है जो अटे हैं, बड़ एक chapter पूरा का पूरा यहां पे हड़िया है, तो जब भी आप पढ़ने बैठो के तो यह नहीं कि आपको syllabus लेकर के बैठना है, तो मैं आ यहां पे हमारी NCRT examplar हो गया, तो वहां पे आपको topic पता होने ची कौन से topic डिलीट हूँ है, तो मैंने यहां पे करके और यह note कर लेना कि कौन कौन से topic हमें नहीं पढ़ने, अधर्वाइस, मेंनली तो आप NCRT बुक पढ़ते हो तो वह तो आपको मैं हाथ के हाथ यहां पे अधर्वार के यहां पर आपको पता से जाए कि यह exercise में यह question नहीं करना, यह example नहीं करना, यह topic नहीं करना, यह पूरा-पूरा chapter नहीं करना, सारा का सारा हम यहां पे φہ better tick' करेंगा so first chapter के अगर सबस कर साथ है chapter हमारा real number तो इसमें आप सीधे हमारा चले जाओ जो महारा jest fourth topic he żyuclid division lemma यह topic यहां से हमारा पूरा हडिया तो यह topic हड़िया तो वह मतलब यह न तो हमारे पास lemma आरी है न हमारे पास यहां पर algorithm हारी है तो यह सब कुछ हट गया अब देखो अब यह example नहीं मैं बता रही हु example क्यों नहीं हटा रही हु क्योंकि हमारे पास HCF फाइं करने के और भी method है सिर्फ Euclid algorithm से ही हम HCF नहीं find करते हैं हमारे पास आगे और भी method है तो इन question को आपको उन method से solve करना है यूकलिट से नहीं करना है लेकिन दूसरे method से करना है इसलिए यह example मैंने यहाँ पर cross नहीं किया तो example 2 आपका हट गया example 3 आपका यहाँ पर cross कर दो क्योंकि यह पूरा लेमा के उपर based है और यह example 4 आपका है लेकिन आपको hcf यहाँ पर find करना है और यह important question भी बहुत बार exam में आया हुआ है तो यह आप दूसरे तरीके से यहाँ पर hcf find करो देखो तो question number 1 आपको यूकलिट division method से नहीं करना है आपको hcf find करना जो method आपको सही लगे उससे आप कर लेना फिर आप यहाँ पर यह two आला cross कर दो four cross कर दो और five cross कर दो यह आपके सिर्फ यहाँ से आपको one पढ़ना है और three पढ़ना है हमारे पास दूसरा तरीका है hcf निकालने का तो ठीक है यह समझ में आ गया अधरवाइस हमारी पूरी exercise दिलेटेट है यहाँ पर इन questions को दूसरे method से solve कर लेंगे फिर आप सीथे चले जाओ page number 15 के उपर तो 15 पर आपको यह वाला topic यहाँ पर है नहीं revising rational numbers and their decimal expansions तो इससे related आपके जो भी example है यह जो भी theorem है हमारे theorem 1.5, 1.6, 1.7 exercise 1.4 हमारा पूरा का पूरा यहाँ से क्या होगा है डिलेट होगा है इसमें से आपको कोई भी question नहीं पढ़ना है optional exercise हमारे पास है ही नहीं तो यह chapter 1 में आपको दो topics पूरे के पूरे हड़ गए थे वो दोनों topic उस related questions उस related examples आपको नहीं करना है अब आते हैं हमारे chapter 2 पे जो कि यह हमारा polynomials तो polynomial में आपका जो long division method है वो हमारा यहाँ पे हड़ गया है तो हम यहाँ से सीधा लाते हैं कहाँ पर page number 33 पर तो 33 पे आपका जो यह division algorithm for polynomial यह पूरा हड़ गया है तो 2.3 पूरी की पूरी आप यहाँ पे क्या कर दो cross कर दो फिर इसके बाद हमारी optional exercise तो optional exercise के अंदर आपको यहाँ पे दो question नहीं करने कौन कौन से question number 4 and question number 5 यह आपके division के उपर बेज़ने यह दो question आपको नहीं करने बाकी questions करने क्योंकि यह questions important होते हैं और exam में आपके आजाते हैं elimination, substitution है, आपका graphical है, cross multiplication method है, तो यह method आपका यहाँ पे हड गया है, इस method से हमें questions को solve नहीं करना है, questions सारे method के लिए लगबग same है, लेकिन आपको यह बाला method apply करके उन questions को नहीं करना है, तो मैं आपके यहाँ पे कोई भी example और यह नहीं काट रही हो है, जैसे यह example 14 है, यह भी आपका आएगा, बट आपको यहाँ पे यह cross multiplication method यूज नहीं करना है, जो method आपको easy लगे वो आप करना है, तो कोई भी question में यहाँ से नहीं हटारियो, exercise 3.5 बिने हटारियो, सारे questions आपको करने है, बट यह method apply नहीं करना है, चेके, चलो next chapter, same हमारा chapter number 4 है, हमारा quadratic equation, उसमें भ completing the square method है, वो यहाँ से पूरा का पूरा क्या कर दिया है, cross कर दिया, तो page number आप यहाँ पे क्या करो, 76 पे, इस topic के उपड़ लिको कि only method डिलीट हुआ है, यह सारे questions आप यहाँ पे कर सकते हो, other method से, तो यह सारे questions आपको यहाँ पे जरूर करने, example 7 हो गया, example 8 हो गया, यह सारे questions 9 हो गया, यह हमारी पूरी exercise होगी, 11, 12, 13, सब कुछ, 14, 15, exercise 4.3, तो इसमें सिर्फ आपको यहाँ पे क्या करना है, यह method को यहाँ से आटा दो, इस method से हमें questions को solve नहीं करना है, अदर्वाइस हमारे पास दूसरे method है, उन method से हम questions को solve कर साथे हैं, बहुत कम सहले बस आपके दिलीट हुआ है, यह topic आपके दिलीट हुआ है, लेकिन यहाँ पे exercise कोई भी दिलीट नहीं हुए, चलो 5th chapter, chapter 5 है हमारा AP, arithmetic progression, बहुत अच्छा chapter है, class 11 में यह chapter यूं का यूं आपका उठकर के आ जाता है, तो इस वाले chapter में से कुछ भी दिलीट नहीं हुआ, तो यहाँ पे chapter number 6, triangle, जो के हमारा theorem based chapter है, तो यह बच्चों को बहुत टफ लगता है, और इस में से हमारे बहुत सारी theorem, 4-5 theorem जो हटा दी, उस रिलेट questions को यहाँ पे क्या कर दिया है, हटा दिया, तो सही दे चलो हमारे page 141 पे, जो जो चीज़े बच्ची हुई ना वो बहुत easy है, जो कट यहाँ से चलेगे, इस रिलेट example 9 लिटा दो, exercise 6.4 यहाँ से चलेगे, फिर उसके बाद हमारा next topic यहाँ से है, पाइता गॉरस theorem जो है, इसे related हमारी 6.7 है, 6.8 theorem है, फिर आपकी 6.9 theorem है, यह सारी theorem हमारी यहाँ से चलेगे है ना, इसे related आपको ना कोई example करने, 11, 12, 13, 14, यह को कोई example आपको नहीं करने है और exercise 6.5 जो है वो भी उमें नहीं करने है, exercise 6.4 चलेगे, exercise 6.5 भी यहाँ से पूरी की पूरी चलेगे, अब उसके बाद यहाँ पर आती है हमारी optional exercise, optional exercise इसके important होती है, हमेशे आपको करने होती है, कोई भी कहें कि नहीं यहाँ यहाँ लिखा करने है, फिर chapter number 7, coordinate geometry, इसमें भी आपका एक topic हटा है, जो कि आपका 11th में भी वही topic हटा है, और यहाँ पे भी topic हटा है, तो यहीं से आप पढ़ो ही मत आगे भी आपको नहीं पूचे, area of triangle, यह topic आपका यहाँ से क्या करना है, हटा जाए, इससे related example, 11, 12, 13, 14, 15, और exercise 7.3 यहाँ पे छोड़ देना, फिर next chapter number 8 और 9, यह पूरा का पूरा आपका 11, 12 में काम आने माला है, तो 8 और 9, introduction to geometry और chapter 9 जो है, जो बच्चों को बहुत तफ लगते हैं, यह दोनों chapter में से कुछ भी delete नहीं किया है, क्योंकि जो आगे जाके maths लेंगे, उनके लिए यह दो chapter बहुत कम इनों ने cancel किया है, चलो, इसके बाद हम जाते हैं, हमारा chapter number 10 है, circles, तो इसमें से भी कुछ भी delete नहीं हुआ, यह भी चेप्टर आपका पूरा का पूरा आ रहे है, तो बहुत छोटा chapter है, दो theorem है, इसमें और बहुत छोटी सी exercise है, यह रहे हैं, यह रहे हैं, 10.1 त 11 के आगे, पूरा ऐसे cross लगा दो, यह चेप्टर तो हमें पूरा का पूरा यहाँ पर पढ़ना ही नहीं है, now next है आपका area related to circle chapter 12, तो इस चेप्टर में से भी कुछ नहीं कट रहा है, पूरा का पूरा चेप्टर आपका यहाँ पर आ रहा है, यह पूरा का पूरा चेप्ट और वही topic हमारा इस बार भी कटा है, तो सीधा आप चले जाओ, यहाँ page number 252, 252 से यह आपका, frustum of कौन जो है, यहार बार tough भी है, बच्चों को formula याद भी नहीं होते हैं, तो यह आपका topic पूरा का पूरा हटिया, तो example 12 भी कार्ट दो, आपका 13 कार्ट दो, बड़े- 5, 6, 7, यह तीनों फ्रस्टम पर बेस्ट हैं, यह आपको यहाँ पर नहीं करना है, तो यह आपके यह कर्णा है, तो यह आपके यह कर्णा है, जो पूरी की पूरी यहाँ से आदो, इसमें कोई optional exercise में नहीं है, तो इसमें से सिफ एक exercise कर्टी है, यह वाली जी एक्सराइस त फिर नेक्स हमारा चैटर है, प्रॉबिलिटी, प्रॉबिलिटी में से कुछ भी नहीं कर्णा है, यह आपको चैटर पूरा का कुड़ा पर नहीं है, तो कुछ-कुछ टॉपिक से आपके यहाँ पर गए, बाकी सब तो आपका आ रहा है, तो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ ह तो इसमें से देख करके भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, तो यहाँ पर लिख दो फ्रस्टम आफ कॉन्स रिलेटेट क्वेशन एक्जांपल नहीं करने है, प्रस्टम नमबर डालो, यहाँ पर कंस्ट्रक्शन पुरा हड़िया, इसमें हो जाई वाले क्वेशन नहीं करन चलो, all the best!